हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। मैं आपका साथी और गाइड डॉक्टर विजय। दोस्तों, आज का हमारा जो लेक्चर है वो अच्छे शिक्षक के प्रमुख गुणों पर आधारित है। जो मेन क्वालिटीज होती हैं एक गुड टीचर के बारे में, उस पर आज हम डिस्कस करेंगे। Main qualities of a good teacher, या फिर आप कहें अच्छे शिक्षक के प्रमुख गुण। PRINCIPAL का एग्जाम हो, VICE PRINCIPAL का हो, PGT हो, TGT हो, PRT हो, DSSSB, KVS, NVS, EMRS या जितने भी प्रकार के टीचिंग एग्जाम्स होते हैं, हर एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम लोग ऑल ओवर इंडिया में आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड करवाते हैं, चाहे वो DSSSB का हो, चाहे वो KVS का हो, चाहे वो NVS का हो, चाहे वो EMRS का हो, चाहे वो यूजीसी नेट का हो, सभी प्रकार के नोट्स आपको इस नंबर पर कॉल करके या व्हाट्सएप पर बात करके आप ऑर्डर कर सकते हैं। इस तरीके की बुकलेट के अंदर पूरे के पूरे सेट आपके होते हैं, जिसमें आपका जनरल पेपर प्लस सब्जेक्ट सभी प्रकार का मटेरियल होता है। PRT, TGT, PGT, PRINCIPAL, VICE PRINCIPAL सब लेवल के आपको ये मिल जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, एक अच्छे शिक्षक का एक छात्र या व्यक्ति के जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान होता है। शिक्षक छात्र अथवा व्यक्ति के अज्ञान रूपी अंधेरे को दूर करके ज्ञान का प्रकाश अपने ज्ञान से फैलाता है और उसे मानवता के पथ को अलौकिक करके उसे जीवन पथ पर आगे बढ़ाता है। अतः एक अच्छे शिक्षक के जो गुण हैं वो आप लोगों को यहाँ जान लेने चाहिए। सबसे पहला गुण माना जाता है छात्र प्रेमी, स्टूडेंट लवर। जो टीचर होता है वो छात्र प्रेमी होना चाहिए। छात्रों के साथ प्रेम, उनको प्रेम भाव से पढ़ाना, उनको समझाना, उनकी कमियों को दूर करना, उन्हें स्टडी के मार्ग में आगे बढ़ाना, यानी उनको इस लायक बनाना कि वो सिर्फ शिक्षा के क्षेत्र में नहीं बल्कि मानवता के क्षेत्र में भी अपने आप को सर्वश्रेष्ठ बना पाएं। तो एक टीचर का सबसे बड़ा जो गुण होता है वो छात्र प्रेमी होता है, क्योंकि जिस टीचर के अंदर, जिस शिक्षक के अंदर छात्रों के प्रति प्रेम की भावना नहीं होगी वो सच्चा टीचर हो ही नहीं सकता है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो पहला गुण जो है वो छात्र प्रेमी है, यानी वो स्टूडेंट लेवल लेवल होना चाहिए। सेकंड जो गुण है वो है प्रभावशाली व्यक्तित्व। प्रभावशाली व्यक्तित्व या जिसको आप लोग कह सकते हैं इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी उसकी होनी चाहिए। यानी एक ऐसा टीचर होना चाहिए, हम जो एक आदर्श टीचर जिसको मानते हैं वो ऐसा होना चाहिए कि उसकी जो पर्सनालिटी है, उसका जो व्यक्तित्व है वो इन्फ्लुएंशियल होना चाहिए या इम्प्रेसिव होना चाहिए। जैसे उसका किस तरीके से वो बात करता है, किस तरीके से समझाता है, कैसे चलता है, क्या पहनता है, कैसे अपने डिस्कस करता है, कैसे अपने पक्ष को रखता है, किस तरीके का व्यवहार करता है, यानी उसका जो प्रभावशाली व्यक्तित्व है। जैसे हम लोग रोल मॉडल मानते हैं, आइडियल मानते हैं, तो हम किसी एक गुण की वजह से किसी को आइडियल नहीं मानते, जो इंसान हमें प्रभावशाली लगने लगता है उसके सभी के सभी गुण हमें प्रभावशाली लगते हैं। तो इसलिए जो टीचर है वो बच्चों के लिए रोल मॉडल और आइडियल होता है, और इसलिए उसकी जो पर्सनालिटी है, उसका जो एक प्रकार से व्यक्तित्व है वो प्रभावशाली होना चाहिए, इन्फ्लुएंशियल होना चाहिए, या फिर आप कहें कि इम्प्रेसिव होना चाहिए। ये चीजें भी बहुत जरूरी होती हैं एक शिक्षक की लाइफ के अंदर। तीसरा गुण दोस्तों है स्वस्थ एवं चरित्रवान। एक टीचर जो है वो स्वस्थ एवं चरित्रवान होना चाहिए, हेल्दी एंड वेल बिहेव्ड होना चाहिए, क्योंकि एक टीचर न कि सिर्फ शरीर से बल्कि मन से भी स्वस्थ होना चाहिए। जब तक किसी भी शिक्षक का शारीरिक और मानसिक स्वस्थता उसके अंदर नहीं होगी वो अच्छे टीचर के श्रेणी में काउंट नहीं होगा, क्योंकि जब शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं होगा तो डेली वो स्कूल नहीं जा पाएगा, डेली बच्चों को टीच नहीं कर पाएगा और सही तरीके से अपना काम नहीं कर पाएगा। और अगर वो मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं होगा तो वो तो बच्चों के लिए बहुत ज्यादा हानिकारक होगा ही होगा। तो इसलिए टीचर का जो तीसरा गुण है वो शारीरिक स्वस्थ और मानसिक स्वस्थ, या फिर स्वस्थ और चरित्रवान, या कहें कि हेल्दी एंड वेल बिहेव्ड उसका होना जरूरी है, वरना वो टीचर की श्रेणी में काउंट नहीं होगा, एक अच्छे टीचर के गुण उसमें नहीं माने जाएंगे। उसके बाद है नेतृत्व क्षमता। दोस्तों लीडरशिप क्वालिटी या लीडरशिप कैपेसिटी होनी चाहिए, क्योंकि एक टीचर जो है जो 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 300 बच्चों को जो क्लास के अंदर बैठा करके जो टीचर पढ़ाता है, जब एक टीचर बोलता है और सैकड़ों बच्चे चुपचाप सुनते हैं तो इसका मतलब वो लीडर्स के जगह पर खड़ा है और बच्चे आपको ध्यान से सुनते हैं। तो ऐसी जगह पर जब आप खड़े होते हो या सभी बच्चों के आगे आप लोग उनको ज्ञान दे रहे हैं, उनको अपनी बातें बता रहे हैं, तो आपके अंदर एक नेतृत्व का गुण होना जरूरी है। क्योंकि जब आप एक लीडरशिप की जगह पे खड़े होते हो तो आपके कंधों पर जिम्मेदारी होती है कि जो आपके फॉलोअर्स हैं या फिर जो आपके स्टूडेंट्स हैं या जो आपके छात्र हैं वो आपकी कही हुई बातों को मानेंगे। तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उनको अच्छे रास्ते पर लेकर जाएं। तो आपके अंदर अगर नेतृत्व की क्षमता होगी या आपके अंदर लीडरशिप कैपेसिटी होगी तो फिर आप अपने बच्चों को, फॉलोअर्स को, स्टूडेंट्स को, छात्र को एक अच्छा मार्गदर्शन दे पाएंगे। तो नेतृत्व की जो क्षमता है वो एक टीचर्स के अंदर होनी जरूरी है, क्योंकि यही एक वजह है जिससे आप लोग सैकड़ों बच्चों को अपने कहे हुए रास्ते के ऊपर उनको चलने के लिए प्रेरित करते हैं। उसके बाद है मनोवैज्ञानिक ज्ञान, साइकोलॉजिकल नॉलेज। साइकोलॉजिकल नॉलेज या फिर आप मनोवैज्ञानिक ज्ञान की बात करेंगे तो ये टीचर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये व्यवहारिक ज्ञान होता है जिससे वह बालकों को जो व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती हैं, जो रुचियां होती हैं, अभिरुचियां होती हैं, प्रेरणाएं होती हैं, योग्यताएं होती हैं और क्षमताएं होती हैं, उनको समझ करके वो उनका मार्गदर्शन करता है। क्योंकि दो जो दो छात्रों को आप देख लीजिए, दो छात्रों की आईक्यू लेवल अलग अलग होगा, इंटरेस्ट अलग अलग होंगे, रुचियाँ अलग अलग होंगी, अभिरुचियाँ अलग अलग होंगी, दोनों की प्रेरणाएँ अलग अलग होंगी, दोनों की योग्यताएँ अलग अलग होंगी, दोनों का शारीरिक बनावट अलग अलग होगी, दोनों के गुण अवगुण अलग अलग होंगे। और जब अलग अलग चीजें होंगी तो ऐसी स्थिति में एक जिस व्यक्ति को साइकोलॉजिकल नॉलेज है, जो मनोवैज्ञानिक एक्सपर्ट है, वही उन दोनों बच्चों को साथ साथ लेकर चलता है। तो इसलिए बहुत सारी विभिन्नताएँ क्लास के अंदर होती हैं और सभी बच्चों में इतनी सारी विभिन्नताएँ, इतनी सारी डाइवर्सिटी होने के बावजूद भी उनको साथ लेकर चलना है, तो ऐसा एक मनोवैज्ञानिक ज्ञान वाले व्यक्ति ही कर सकता है। तो ये देखना, जब भी कोई भी टीचिंग एग्जाम आता है साइकोलॉजी के, मनोविज्ञान के, चाइल्ड डेवलपमेंट pedagogy के क्वेश्चन क्यों पूछे जाते हैं, क्योंकि टीचर से ये एक्सपेक्टेशन रहती है। उसके बाद अगला गुण है अध्ययनशील, स्टूडियस होना चाहिए। एक जो टीचर है वो अध्ययनशील होना चाहिए। शिक्षक के विषय एवं विधियों में नए नए परिवर्तन होते हैं और इन परिवर्तनों के बारे में जानने की उसके अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए। आप लोग देखते होंगे जितने भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो केंद्रीय विद्यालय है, चाहे वो नवोदय विद्यालय है, चाहे वो EMRS के स्कूल हैं, चाहे वो CBSE के स्कूल हैं, जितने बड़े-बड़े संस्थान हैं, क्या करते हैं, हर साल टीचरों के जितने भी टीचर्स होते हैं उनके रिफ्रेशर कोर्स करते हैं। आमतौर पर गर्मी की छुट्टियों में होते हैं या कभी-कभी बीच में भी कर जाते हैं। रिफ्रेशर कोर्स क्यों करते हैं? ताकि किसी भी सब्जेक्ट के अंदर जो नया इन्वेंशन हुआ है टीचर को उसका पता होना चाहिए, क्योंकि टीचर को जब नई नई टेक्नोलॉजी पता होगी अपने सब्जेक्ट की, नया ज्ञान पता होगा, तभी तो वो बच्चों को बता पाएगा। और जब बच्चों को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पता होगी अपने सब्जेक्ट की, तभी तो वो स्टूडेंट एक्चुअली सही मायने में इंटेलिजेंट बन पाएँगे। तो इसलिए एक टीचर जो है वो अध्ययनशील होना चाहिए, स्टूडियस होना चाहिए, नई नई चीजों को ज्ञान जानने की उसमें जिज्ञासा हो, अपने सब्जेक्ट में तो वो परिपूर्ण होना चाहिए ही चाहिए। उसके बाद बात आती है विषय विशेष, जिसकी मैं भी बात कर रहा था, सब्जेक्ट एक्सपर्ट। कोई भी टीचर हो वो अपने सब्जेक्ट का एक्सपर्ट होना चाहिए भाई। अगर आप हिंदी के टीचर हैं तो आप हिंदी में एक्सपर्ट हो, इंग्लिश के हैं तो इंग्लिश में आपको कोई कमी ना होनी चाहिए, मैथमेटिक्स के हैं तो मैथ के आपको सब कुछ आना चाहिए, साइंस के हैं तो साइंस के बारे में आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए। क्योंकि जब तक एक टीचर ही पूरे अपने सब्जेक्ट में परिपूर्ण नहीं होगा तब तक बच्चों के परिपूर्ण होने की कैसे हम कल्पना कर सकते हैं। जैसे ही कोई भी बच्चा, सैकड़ों बच्चे आपकी क्लास में होते हैं, अगर बच्चे के दिमाग में सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन उसने कर लिया और टीचर को वो क्वेश्चन का जवाब नहीं देना आया, तो वहीं पर कहीं ना कहीं बच्चों के नजर में एक चीज घर कर जाएगी कि टीचर्स को भी अपने सब्जेक्ट की नॉलेज नहीं है। और एक चीज और याद रखना, नॉलेज जिसको होती है रिस्पेक्ट उसी की होती है। जो टीचर अपने सब्जेक्ट में एक्सपर्ट होगा, हर बच्चा उसकी रिस्पेक्ट करेगा, चाहे वो बच्चा उससे वो सब्जेक्ट पढ़ता ही क्यों ना हो। आप लोग देखे होंगे स्कूल में, कॉलेज में कुछ टीचर इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि उनकी क्लास के अलावा बाकी क्लासेस के बच्चे भी आते जाते उन टीचर्स की रिस्पेक्ट करते हैं, नमस्ते करते हैं, बहुत को करते हैं। लेकिन जो टीचर को अपने सब्जेक्ट की नॉलेज नहीं होगी, बच्चे उसको अवॉइड करते हैं, पीछे से उसका कभी कभी मजाक भी बनता है। तो इसलिए एक टीचर को अपने सब्जेक्ट का एक्सपर्ट होना मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई, ये सबसे पहली सीढ़ी बिल्कुल जरूरी होती है। उसके बाद है सहनशीलता एवं सांवेगिक स्थिरता। सहनशीलता एवं सांवेगिक स्थिरता, दोस्तों टॉलरेंस एंड इमोशनल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। एक टीचर के अंदर सहनशीलता होनी चाहिए और उसके साथ-साथ सांवेगिक स्थिरता उसके अंदर होनी चाहिए, इमोशनल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। अगर सह, क्योंकि सहनशीलता तो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप जो पढ़ा रहे हैं वो बच्चों को पढ़ा रहे हैं, अपने से छोटे बच्चों को पढ़ा रहे हैं, आप उन बच्चों अबोध बालकों को पढ़ा रहे हैं जिनको, जिनको अभी सामाजिक ज्ञान ज्यादा नहीं है, तो वो चंचल होते हैं, वो नटखट होते हैं, वो शरारती होते हैं, वो ह-, हर प्रकार का उनका नेचर होता है, क्योंकि उन्होंने अभी तक दुनिया देखी नहीं है, वो दुनिया के पहले पायदान पर अभी हैं। और जब तक आप सहनशील नहीं होंगे तब तक आप बच्चों की शरारतों, उनकी नटखटता, उनको, उनको से अच्छे से आप लोग उनके साथ कांटेक्ट करके उनको आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। उसके बाद एक क्वेश्चन, एक गुण होता है भाई, समस्या समाधान, प्रॉब्लम सोल्वर होना चाहिए। एक टीचर को समस्या समाधान वाले एक्सपर्ट होना चाहिए, क्योंकि जब तक आप लोग, क्योंकि टीचर्स के सामने बच्चों की दिन रात समस्याएं आती हैं, कभी लड़कों की समस्या है, कभी जेंडर बेस्ड लड़कियों की समस्या है, कभी, अ, सब्जेक्ट को रिलेटेड समस्या है, कभी खेल को लेकर समस्या है, कभी स्कूल के एनवायरनमेंट को लेकर समस्या है, कभी करियर को लेकर समस्या है, यानी ब-, कभी सोसाइटी को लेकर समस्याएं हैं, क्योंकि टीचर को ही बच्चे रोल मॉडल मानते हैं। और सिर्फ सब्जेक्ट नहीं बल्कि अपने जीवन में आने वाली हर समस्या का समाधान बच्चे टीचर से चाहते हैं। तो इसलिए एक टीचर को समस्या समाधान विशेषज्ञ होना चाहिए, प्रॉब्लम सोल्वर एक्सपर्ट होना चाहिए, सॉल्विंग एक्सपर्ट होना चाहिए। अगर आप नहीं हैं तो इसका मतलब आप उस पायदान पर खरे नहीं उतर रहे हैं। इसके अलावा मैं कुछ और चीजें बता देता हूं। शिक्षक को चारित्रिक गुणों से परिपूर्ण होना चाहिए, निष्पक्षवादी भी उसको होना चाहिए, पक्षपात नहीं करना चाहिए, नवीन क्षेत्रों में को खोजने की उसके अंदर प्रवृत्ति होनी चाहिए, सत्यवादी होना चाहिए, सहिष्णु होना चाहिए, ईमानदार होना चाहिए, बदलते हुए प्रवेश में समायोजन का गुण होना चाहिए, कल्पना शक्ति अच्छी होनी चाहिए, सृजनात्मक होने चाहिए। यानी बहुत सारी चीजें हैं जो हम एक अच्छे इंसान में जानना चाहते हैं, एक अच्छे टीचर में जानना चाहते हैं, वो बहुत सारी चीजें होती हैं। तो इसलिए आपको थोड़ा सा जब आप इस सब्जेक्ट के ऊपर, जब आप टीचिंग लाइन में आ रहे हैं या टीचिंग लाइन का कोई एग्जाम देने जा रहे हैं, तो आपको इन चीजों की नॉलेज होनी मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई। फिर एक बार वही कहना चाहूंगा, अगर आप किसी भी टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे यूजीसी नेट है, KVS है, DSSSB है, CTET है, UPTET है, सुपर टेट है, हरियाणा टेट है, दूसरे किसी प्रकार का एग्जाम है, तो हम आपको ऑल ओवर इंडिया में study material courier से प्रोवाइड करवाते हैं। इस नंबर पर कॉल करके या व्हाट्सएप पर बात करके आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं। और अगर आपके पास सारी चीजें हैं तो भी आप लोगों को कुछ काम जरूर करने हैं। आपको अपना नाम, अपने सिटी का नाम, एग्जाम आपको कौन सा देना है और सब्जेक्ट आपका कौन सा है, ये लिख करके आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर दीजिए। जो भी इंफॉर्मेशन होगी नए नए एग्जाम को रिलेटेड वो आपको व्हाट्सएप के थ्रू मिलती रहेगी। आज की वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेंगे। धन्यवाद और आपको शुभकामनाएं। मेहनत कीजिए, सफलता जरूर मिलेगी।